तो दोस्ता अपने इंक रिफिल करने का टाइम हा गया है अभी हम अपने तीनों मारकर में इंक रिफिल करेंगे ये खुलेगा आपका गड़ी की विप्रित दिशा में जबकि मारकर खुलता है आपका गड़ी की दिशा में सबसे ज़्यादा मारकर में दिकत आती है सूखने की तो वह क्यों सूखता है जब हम केव खुला छोड़ देते हैं तो आपका सूख जाता है इस बात का ध्यान रखें केव लंबे शमय तक खुला नहीं छोड़ना है थोड़ा थोड़ा सामने दिखने लग जाए तब तक डालना या ऐसे गिन कर आप 40 से 50 ड्रोप डाल सकते हैं अब आता है नमर हमारा ब्लेक का घड़ी की दिशा में खुलेगा यह कैसे खुलेगा विप्रित दिशा में यह बन्द कैसे होगा गड़ी की विपरित दिशा में यह बन्द होगा गड़ी की दिशा में यह जिस तरफ खुला था उसको बन्द होगा सिंपल घड़ी की दिशा में खुले गई अभी घड़ी की सुई की दिशा में तो चलिए हमारा ये काम तो पूरा हो गया है अब हम सुरू करेंगे अपना पढ़ाने का काम ओके वीडियो कैसे लगा नीचे कोमेंट कर बताओ